Hello guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 10वें मैच की जो कि इस आईपीएल का होने वाला है। अब कुछ लोग जो हमारे बहुत खास और करीबी सब्सक्राइबर्स हैं, जो रेगुलर बेसिस पे वीडियो देखते हैं, वो सोच रहे होंगे कि आज इतनी जल्दी वीडियो क्यों। उसका रीजन है कि जो अपडेट मैं दूंगा इस वीडियो के अंदर उसके अलावा कोई भी अपडेट नहीं रहने वाले हैं, क्योंकि जितने भी वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं वो सारे अवेलेबल रहने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से अपडेट है, क्योंकि हर दोनों टीम के प्लेइंग इलेवन के अंदर, चाहे मैं बात करूं लखनऊ की या बात करूं हैदराबाद की, आप ऑलरेडी एक चेंज आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और वो है एडन मार्करम। कैप्टेंसी कर रहे थे सनराइजर्स हैदराबाद के, अभी जो है कैप्टेंसी की कैप्टेंसी का भार जो है वो भुवनेश्वर कुमार संभाल रहे थे, लेकिन ये इटसेल्फ अवेलेबल है तो ये खेलेंगे इस मैच को। अभी और कौन-कौन से चेंजेस है मैं टीम न्यूज के अंदर अभी सारी चीजें क्लैरिफाई करने वाला हूं। बिफोर that मैं मैच के बारे में थोड़ा बता दूं। ये मैच होने वाला है गाइस भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी क्रिकेट स्टेडियम के अंदर लखनऊ में ये फिर से मैच होगा, जहां पर लखनऊ की टीम पहला मैच खेल करके आई अपना, और इस आईपीएल का तीसरा मैच वो था। तो ये इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि दोनों टीम के अंदर कौन-कौन से वो चेंजेस हैं और किस चेंज को ध्यान में रख के आपको अपना टीम क्रिएट करना चाहिए। आप देख रहे हो जो भी प्लेयर इस लीग में आ रहे हैं खेलने के लिए अपना पहला मैच, वो बहुत अच्छा करते चल रहे हैं। तो मैं ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आज बताऊंगा, क्योंकि 3 से 4 प्लेयर नए जो एड ऑन होने वाले हैं दोनों प्लेइंग 11 के अंदर, उनको लेना है या नहीं लेना है, और लेना है तो क्यों लेना है, और छोड़ना है तो क्यों लेना है, ये सब बताऊंगा। पूरी स्ट्रेटजी के साथ इस वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे ताकि आप बन सके ग्रैंड लीग के एक विनर, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल बिल्कुल लॉजिक अलग लेवल का प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूं जो आपको हमेशा काम आता है। मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर भी किस तरीके से ड्रीम टीम चल रहा है अभी आईपीएल के अंदर, ये दोनों टीम जो मैच खेली है उसके अंदर अभी कैप्टन किस तरीके से बन रहे हैं, कितने टीम किस सेक्शन से कितने प्लेयर आ रहे हैं, बॉलर ज्यादा है बैट्समैन ज्यादा है, किस तरीके से होने वाले, ये सब मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। बड़ी बात मैं आपको बताऊंगा कि जब लखनऊ की टीम पहले बैटिंग करेगी ना तो आपकी टीम में कौन कौन से प्लेयर होने चाहिए, और जब हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करेगी तो आपकी टीम में कौन कौन से प्लेयर होने वाली चाहिए होने चाहिए, किसको करना है कैप्टन, किसको करना है वाइस कैप्टन, ये सब बातें मैं आपको पूरी क्लैरिटी के साथ समझाने की कोशिश करूंगा। So without wasting any time चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले दोस्तों आगे बढ़ो इससे पहले कि आप वीडियो को जरूर लाइक कर दो। वीडियो को लाइक अप करते हो तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। आज के इस वीडियो का लाइक मैं 3000 रखता हूं। 3000 लाइक बहुत ज्यादा नहीं होता है यार, हमारी वीडियोस को बहुत ज्यादा लोग एंजॉय करते हैं, बेनिफिट उठा, उठाते हैं, तो कम से कम लाइक करते जरूर चलना। मैं आप लोगों के लिए बहुत ही शिद्दत के साथ वीडियोस बनाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करे। सबसे पहले दोस्तों मैं टीम न्यूज की बात करूं तो यहां पर जितने भी वेस्ट इंडीज के प्लेयर थे जो नीदरलैंड के साथ में अपना मैच खेल रहे थे वो सब अवेलेबल रहने वाले हैं। चाहे मैं बात करूं क्विंटन डी कॉक की, ये भी इस मैच को खेलने वाले हैं। कब आ, कितने नंबर पे ये मेंशन होंगे, होंगे मैं लखनऊ का जब प्लेइंग इलेवन बताऊंगा तो आपको क्लैरिफाई करता चलूंगा। फिलहाल के लिए आप इतना मानिए कि इस मैच के अंदर दोनों टीम के अंदर बहुत ही रिफॉर्म होने वाला है, अलग-अलग चेंजेस देखने को मिलेंगे। जहां पर मैं आपको बताऊं तो हेनरिच क्लासेन भी देख खेलते दिखेंगे, एडन मार्करम भी और मार्को जैनसन भी अवेलेबल रहेंगे। मार्को जैनसन फिलहाल के लिए मैं मान के चल रहा हूं कि वो शायद टीम से बाहर रहे, लेकिन आपको हेनरिच क्लासेन खेलते दिखेंगे, एडन मार्करम खेलते दिखेंगे और क्विंटन डिकॉक खेलते दिखेंगे। अब क्विंटन डिकॉक तो अवेलेबल है, इनसे जुड़ी बहुत सवालें हैं, सवाल है कैसे है मैं बताता हूं। अभी आपने देखा, मैं प्लेइंग इलेवन में ही समझाऊंगा, यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो टीम न्यूज फिलहाल ये है, ये तीन खेलने वाले हैं। आगे लेके चलता हूं मैं आपको वीडियो में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा आज के इस मैच के अंदर भी पांच ग्रैंड लीग का पॉइंट, जिसके अंदर सबसे पहले मैं बताऊंगा पिच रिपोर्ट, और पिच रिपोर्ट ऐसा वैसा नहीं, पूरी डिटेल्स में बताएंगे, इन डेप्थ बताएंगे, जिससे कि आप पूरी क्लैरिटी के साथ समझ जाओ कि ये पिच कैसा बिहेव कर सकता है। तो ये जो वेन्यू होने वाला है ये है भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी का स्टेडियम, जहां पर आप देखेंगे, मैं आपको पूरी डिटेल्स में समझाऊं उससे पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के कुछ मैचेस देख लीजिए। नौ मैच हो रखे हैं, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मैच जीते हैं, सेकंड पहले बॉलिंग करने वाली टीम ने चार मैच को जीता है। एवरेज स्कोर डेढ़ सौ का है यहाँ पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का फॉर्मेट। लेकिन आगे बढ़िए जरा, मैं आपको बताता हूं जो चीज उसको ध्यान से समझना, और जो पहला मैच हो रखा है इसको भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से डिकोड करके। तो सबसे पहले रिसेंट मैच जो यहां पर हो रखे हैं वो देखेंगे तो रणजी ट्रॉफी का टेस्ट हो रखा है, उससे पहले आप देखेंगे second T twenty India New Zealand का इस वेन्यू पर हो रखा है, जहां पर आप देख ले किस तरीके से लो स्कोरिंग मैच देखने को मिला था। पैटर्न को समझते चलना जो मैं आपको बता रहा हूं, और इसी तरीके से मैच भी हुआ है इस आईपीएल, पहला वाला मैच जो यहाँ पे हुआ, जो कि इस आईपीएल का तीसरा मैच था। तो यहां पर देखिए, उसके बाद जो मैच होता है रिसेंट में आप देखेंगे वो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, जहां पर एवरेज स्कोर लास्ट के पांच मैच का अगर आप देखेंगे 140 से 150 का था, उससे ज्यादा नहीं है। हालांकि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी काफी मतलब कि लोकल लीग में काफी प्रचलित है। एवरेज विकेट फॉल्स की बात करें तो हर इनिंग में 12 से 14 विकेट गिरे थे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ओडीआई का मैच होता है जहां पर आप 250 के आसपास स्कोर बनते दिखते हैं। विकेट फॉल्स आप देख ले कि दोनों इनिंग मिलाकर के 12 विकेट गिरते हैं। आगे बढ़ेंगे हम तो यहाँ पर लीजेंड लीग के, लीग के मैचेस थे, सेम एज यानी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, यानी कि सिमिलरली लगभग डेढ़ सौ के आसपास यहाँ पर स्कोर बन रहा था, डेढ़ सौ से नीचे उससे ऊपर गया नहीं एवरेज आप देखेंगे तो, और विकेट फॉल्स भी दस से बारह गिर रहे थे। उसके बाद देखेंगे ना जो रिसेंट मैच हुए हैं दो हज़ार बाईस का ही इंडिया श्रीलंका का मैच हुआ, जहां पर पहले इनिंग में तो काफी ज्यादा स्कोर बनता है, उसके बाद आप देखें तो सेकंड इनिंग में काफी कम स्कोर बन रहा है। अच्छा, एक और चीज आपको ध्यान दिलाता हूं, जब आप सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का जो है मैच का स्टडी करेंगे आपको पता चलेगा फर्स्ट इनिंग का स्कोर हमेशा हाई है, सेकंड इनिंग में काफी स्कोर कम बनते हैं। तो यहां पर कहीं ना कहीं जो है सेकंड इनिंग वाली टीम को यहां पर चेजिंग करना, बैटिंग करना डिफिकल्ट होता है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दो हज़ार इक्कीस के मैचेस को देखेंगे सिमिलरली दिखेगा, पहले बैटिंग में हाई स्कोरिंग मैचेस है, चेजिंग में हेवी विकेट फॉल्स होता है चेज करते हुए, ये चीज ध्यान देना है। सिम ये तो हो गया पिच का हिस्टोरिकल रिपोर्ट। अभी प्रेजेंट का रिपोर्ट क्या है, वो है पहला मैच जो अभी लखनऊ यहाँ पे खेल के आ रही है दिल्ली के साथ। देखिए आप, लखनऊ एक सौ तिरानवे का स्कोर करती है, दिल्ली एक सौ तैंतालीस पे मतलब, आ, मतलब नौ विकेट गिर जाते हैं उसके बीस विकेट के बाद, मतलब ऑल आउट ही समझिए इसको। तो कहने का मतलब है जिस तरीके से पिच यहां पर पैटर्न मतलब बिहेव करता आ रहा है पास्ट में हिस्ट्री के अंदर, वही चीज यहां पर देखने को मिला था। आज भी हम ऐसा ही एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना यहां पर डिफिकल्ट होने वाला है। सो जो भी टीम टॉस जीतेगी वो यहाँ पर आज हो सकता है कि पहले बैटिंग करने का फैसला ले। अभी आईपीएल का जो आप देख रहे हो कि चेजिंग करने का फैसला ले रहे ले रही है टीम, क्योंकि उसको पिच का आइडिया होता नहीं है, लेकिन इस पिच पर ऑलरेडी मैचेस हो रखे हैं, तो आप ये मान करके चलिए आज जो टॉस जीतेगी जो टीम वो यहाँ पर बैटिंग करने का चूज करेगी और यहाँ पर जो है आ, मतलब कि वो अच्छा खासा स्कोर जो है सेट करने की कोशिश करेगी, क्योंकि सेकंड इनिंग में आपको पता है बॉलर डोमिनेट कर रहे हैं और उसके बाद आ, मतलब विकेट फॉल विकेट फॉल्स अच्छे खासे हो रहा है और रन ज्यादा बन रही है, तो सिमिलर ऐसा मान करके चलिए। ओवरऑल आप देखें तो ये पिच आप कह सकते हैं बॉलिंग को फेवर करेगा, पेसर यहाँ पे ज्यादा हेल्पफुल रहने वाले। वेदर रिपोर्ट की बात करें यार तो यहाँ पे बहुत ज्यादा मतलब कि धूप टाइप का आपको देखने को मिलने वाला है। ये चीज दिन की बात मैं कर रहा हूँ, जब शाम में मैच होने वाला है तो मौसम ठीक ठाक है, उतना ये नहीं है। लास्ट पांच टी ट्वेंटी मैच की देखेंगे ना यार, यहाँ पे 123 का एवरेज स्कोर है। पांच मैच में विकेट फॉल्स की बात करें यार तो टोटल 50 विकेट गिरते हैं, जहां 24 विकेट पेसर्स को मिले, 26 विकेट जो है वो स्पिनर को, सॉरी पेसर्स को 26 विकेट, स्पिनर को जो है 24 विकेट मिलता है। तो यहाँ पर पेसर्स जो स्पिनर जो है वो भी क्वालिटी वाले डोमिनेट करते दिखाई दे रहे हैं, तो बॉलर्स पे कंप्लीटली ये गेम जाता हुआ दिखाई दे सकता है कहीं ना कहीं पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। अब गाइस मैं आगे आपको लेकर बढ़ूं, इतनी सारी चीजें तो आप जान गए किस तरीके से क्या चीज होने वाली है आज के इस मैच में, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, सब कुछ आप जान गए। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, आपको ये मैच खेलना का है। देखिए जब आपका विजन क्लियर होता है ना तब आप बहुत अलग लेवल की टीम बनाते हो, सच बता रहा हूं। विजन आपका क्लियर होना चाहिए। और विजन क्यों क्लियर होना चाहिए मैं आपको बताता हूं। जब विजन क्लियर होगा, मान लो आपका पहला इनिंग खराब हो जाएगा, सेकंड इनिंग में आप बहुत अच्छी टीम बना करके जीत सकते हो। अगर मान लो आपकी टीम अच्छी परफॉर्म नहीं करती है, आप रिवर्स फैंटेसी का टीम क्रिएट कर सकते हो। तो विजन क्लियर क्लियर रखिए, ये नहीं कि बस मेगा लीग में लगाए जा रहे लगाए जा रहे हैं, बहुत अलग लेवल की चीजें आप यहाँ पे कर सकते हो जिस, जिस चीज के बारे में मैं बता रहा हूं, और वो है विजन इलेवन। पचास लाख का मेगा जीएल आपको देखने को मिलता है, इस लीग में ज्वाइन करना है। अभी सब लोगों का कमेंट आ रहा था, डीएम्स आ रहे थे कि सर ये फुल हो, फुल हो गया, तो इसीलिए मैं कहता हूं इस लीग को जाके ज्वाइन कर लो जल्दी से जल्दी, ताकि ये फुल ना हो। लास्ट के तीन मिनट पहले ये कॉन्टेस्ट फुल हो जा रहा था। उसका रीजन क्या है यार, जो टीम जो सेफ टीम आपका विनिंग जोन से बाहर रहता है ना किसी अदर प्लेटफॉर्म पे, यहां पे आपके रैंक करने के चांसेस हैं। मैंने ऐसा कई बार आपको आ, मतलब कंपैरिजन करके दिखाया है कि जो विकेट कीपर आपको अगर याद होगा आ, किस तरीके से गुजरात वाले मैच के अंदर डब्लू शाह जो है वो आ, उसके साथ साथ जो एक विकेट कीपर थे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, आ, मतलब वो जो विकेट कीपर थे वो ड्रीम टीम के अंदर आए थे Dream11 के ऊपर, लेकिन यहां पर जो है विजन इलेवन के ऊपर डब्लू शाह जो कि सेफ ऑप्शन थे ऑप्शन थे वही आपको ड्रीम टीम के अंदर थे। तो कहने का मतलब है यहां पर आप अच्छी टीम, एक मतलब बहुत ज्यादा टॉप लेवल की टीम नहीं, एक एवरेज टीम भी अगर आप लगाते हो तो आपके रैंक करने के चांसेस रहते हैं इस लीग के अंदर। साथ में यहां पर आपको दस रुपए के जो है ना दस लाख वाली लीग, ये बहुत कमाल की लीग है, इसको जरूर ज्वाइन करना। आगे बात करें यार तो फिफ्टी थाउजेंड का आपको गिव अवे भी देखने को मिलेगा, ये फ्री कॉन्टेस्ट होता है। गिव अवे मतलब फ्री कॉन्टेस्ट, आप जाइए, जीरो रुपए लगने हैं, आराम से इस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर लीजिए। उसके अलावा दोस्तों इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि आपका टाइम बहुत बचता है। टाइम इतना बचता है जिसका क्या मैं बताऊं, 200 कॉन्टेस्ट आप एक ही बार में यहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। 200 प्लस कॉन्टेस्ट एक क्लिक करेंगे और 200 कॉन्टेस्ट आप ज्वाइन कर लेंगे।
गाइस मैंने आपको बता तो दिया कि खेलना कहां पर है, लेकिन खेलना कैसे है उसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा एप्लीकेशन को, विजन 11 को। अगर आपके फोन में नहीं है तो, अगर है तो कोई बात नहीं, आप अपने फैमिली मेंबर के फोन में डाउनलोड कर लो, क्योंकि नया फोन में डाउनलोड करेंगे तो 500 का बोनस मिलेगा, पहली बार डिपॉजिट करेंगे 100% कैशबैक मिलेगा। ये सारे ऑफर आपको देखने को मिलते हैं। तो आप जाइए, फैमिली मेंबर में 2-3 फोन होते हैं, आप हर फोन के अंदर डाउनलोड करिए। जिस तरीके से आपने देखा होगा स्विगी पे, जोमेटो पे आप ऑर्डर करते हो ना, सिमिलरली यहाँ पे ऑफर का फायदा उठाइए। हर फोन में, नए नए फोन में आप डाउनलोड करेंगे, वहां पे खेलेंगे, उसकी बात अलग रहेगी। और डॉक्यूमेंटेशन कर, डॉक्यूमेंटेशन करना होता है और कुछ करना नहीं होता है, तो उसका बेनिफिट उठाइए। पांच सौ रुपए का बोनस आपको मिलने वाला है। डिपॉजिट पहली बार करेंगे तो जैसा कि मैंने बताया हंड्रेड परसेंट बोनस देखने को मिलेगा। तो ये बेनिफिट है। डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट दोनों जगह लिंक है, जाकर के उसको जरूर यूज करिए। और एक बहुत बड़ी बात मैं आपको बता दूं, अगर आप ऐसा करते हैं हमारे लिंक से तो कहीं ना कहीं आप इस चैनल को भी इनडायरेक्टली पुश करते हैं, सपोर्ट करते हैं। मैं अब बात करता हूं दोनों टीम के कंपैरिजन की। दोस्तों ये जो कंपैरिजन मैं कर, करके देने वाला हूं ये बहुत इन डेप्थ होने वाला है, ये इस लेवल का होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा दोनों टीम के कौन से बॉलर, कौन से बैट बैट्समैन, कौन से ऑलराउंडर, ये सब अच्छे होने वाले, ये सब बताऊंगा। आगे चलिए, मैं उससे पहले दोनों टीम का कंपैरिजन करूं उससे भी पहले नहीं, मैं ये बाद में बताऊंगा, ये चीज बाद में बताऊंगा। फिलहाल आप ये देखिए, लखनऊ की टीम की बात कर लेते हैं यार। लखनऊ और हैदराबाद। लखनऊ ने अपने दो मैच खेले हैं, पहला मैच, दूसरा मैच। आप ये दोनों मैच आप देखेंगे ना तो लखनऊ की टीम एक मैच हार के आ रही है, दूसरी मैच वो जीत के आ रही है। पहले वाली मैच जो है ना ये इसी वेन्यू पर वो जीत कर रही है, ये होम ग्राउंड है यार लखनऊ का, यहाँ पे वो जीत के आ रही है। दूसरा वाला मैच जो है वो सीएसके के साथ में, सीएसके के होम ग्राउंड पे था ना, तो सीएसके सीएसके जीत गई। तो देखने का मतलब, कहने का मतलब यह है कि ये दोनों मैच अगर आप देखेंगे यहाँ पर ना, मैं, मैं आपको दिखाता हूँ दोनों मैच का ड्रीम टीम दिखाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा, आइडिया लग जाएगा। हैदराबाद का भी देख लेते हैं यार। हैदराबाद में आप देखें तो हैदराबाद ने जो मैचेस खेले हैं ना, इसमें वो हार के आ रही है राजस्थान के साथ में। तो हैदराबाद एक ही मैच खेल रखा है लेकिन वो हार के आ रही है। अब दोनों टीम का ड्रीम टीम मैं क्यों दिखा रहा हूँ, इससे फायदा क्या होगा मैं बताता हूँ क्या फायदा होगा। आप देख लो, लखनऊ पहला मैच जब खेलती है उसका ड्रीम टीम ये रहा आपकी स्क्रीन पे। इसमें आप देखेंगे तो कैप्टन मार्क वुड बन रहा है। सबसे पहले तो आप ये देखें, पांच पांच बॉलर, यहाँ पे तीन बॉलर है, ये और बात है, लेकिन यहाँ पे पांच बॉलर, ठीक है। ये बॉलर, ये पांच बॉलर दोनों ड्रीम टीम के अंदर, हैदराबाद के भी मैच में और यहाँ भी देखिए तीन तीन बॉलर जो है ना सिर्फ केवल दो मैच के अंदर हुआ, एक पंजाब वाले मैच के अंदर, एक ये जो दूसरा मैच हुआ लखनऊ का उसके अंदर। लेकिन यहाँ भी अगर आपको ये तीन ऑलराउंडर दिखाई दे रहे हैं ना, आ, मतलब ऑलराउंडर वाले सेक्शन में, तो इसमें भी बॉलिंग के पॉइंट है, चाहे मोइन अली की बात करें या काइली मेयर्स की बात करें, यहाँ भी बॉलिंग के पॉइंट है। ये चीज आपको ध्यान देकर के चलिए, मैं यही चीज बताने की कोशिश करता हूँ। पहला मैच जो हुआ ना उसके अंदर आप देखें तो मार्क वुड ड्रीम टीम के अंदर है, रवि बिश्नोई ड्रीम टीम के अंदर है। उसके बाद आप देखें गाइस निकोलस पूरन भी ड्रीम टीम के अंदर है, काइली मेयर्स भी ड्रीम टीम के अंदर है। उसके बाद दूसरे मैच में आप देखें निकोलस पूरन अगेन यहाँ पर ड्रीम टीम के अंदर है, ठीक है, काइली मेयर्स अगेन यहाँ पर ड्रीम टीम के अंदर है, मार्क वुड अगेन यहाँ पर ड्रीम टीम के अंदर है, रवि बिश्नोई ड्रीम टीम के अंदर है। अब आज कौन कौन से प्लेयर ड्रीम टीम में रह सकते हैं या फिर रहेंगे तो कौन से कैप्टन रहेंगे, कौन से वाइस कैप्टन। यहाँ पर देखें मार्क वुड कैप्टन थे, यहाँ पर वाइस कैप्टन थे। तो ये सब मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो के अंदर, ध्यान से देखते चलिएगा। सिमिलरली हैदराबाद की टीम की बात करें यार, तो आपको जो प्लेयर्स नजर आए हैं ड्रीम टीम के अंदर, वो जो प्लेयर्स है, यहाँ भी पांच बॉलर नजर आए थे। इसके अंदर जो फजलहक फारूकी है, ये आज खेलने वाले हैदराबाद की टीम में, उमरान मलिक है, टी नटराजन है, ये देखे, देखने को मिले थे। उसके बाद अभी तो मैं टीम का कंपेरिजन कर रहा हूं, तो हेड टू हेड भी बताऊंगा। एक मैच पिछले सीजन ये दोनों टीम आपस में खेल रखी है, वहां कौन कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्म किए थे ये सब बताऊंगा, और क्या उसके परफॉर्म करने के चांसेस आज है या नहीं वो भी बताऊंगा। उसके बाद गाइस यहाँ पर देखें तो आपको देखने को मिलेगा मयंक अग्रवाल ड्रीम टीम के अंदर, उसके बाद अब्दुल समद ड्रीम टीम के अंदर। ये है कुछ हैदराबाद का ड्रीम टीम। अब मैं आगे लेके चलता हूं, आपको बताता हूं हेड टू हेड किस तरीके से था। हेड टू हेड मैच जो ये दोनों टीम आपस में एक मैच खेल रखी है पिछले साल, लखनऊ की टीम एक सौ उनहत्तर का स्कोर करती है सात विकेट के नुकसान पे, हैदराबाद एक सौ सत्तावन का स्कोर करती है नौ विकेट के नुकसान पे। इस मैच के टॉप परफॉर्मर कौन थे मैं बताता हूं। राहुल, केएल राहुल जो है ना अड़सठ रन की पारी खेली थी पहले वाले हेड टू हेड मैच में। क्विंटन डिकॉक फ्लॉप हुआ था, मैं बताऊंगा क्विंटन डिकॉक के बारे में कि आज क्या करके चल रहा है। क्विंटन डिकॉक एक रन बना करके आउट हो, आउट हो गए। दीपक हुड्डा इक्यावन रन की पारी खेली थी, यानी अर्धशतक बनाए थे। आयु-, आयुष बदोनी उन्नीस रन बनाए थे। राहुल त्रिपाठी चवालीस रन की पारी खेली थी, यार क्या कमाल की पारी थी। निकोलस पूरन ने चौंतीस रन की पारी खेली। अब कृणाल पांड्या को देखे तो दो विकेट निकाला था, आवेश खान ने चार विकेट निकाले थे, टी नटराजन दो विकेट निकाले थे, वॉशिंगटन सुंदर दो विकेट निकाले थे। तो ये कुछ टॉप परफॉर्मर रहने वाले हैं। तो मैं जब प्लेयर्स के बारे में बताऊं आपको इन सब के बारे में याद रख के चलना है, क्योंकि हेड टू हेड मैं ज्यादा वहां पे बताऊंगा नहीं, मैं आपको बताता चलूंगा किसे लेना है किसे नहीं लेकर के चलना है। हेड टू हेड एक ही मैच हो रखा है, वेन्यू पे हम देखते चलेंगे किस तरीके के किसके परफॉर्मेंस है, फिर किसको लेना है अपनी टीम में, ये मैं बताता हुआ चलूंगा सारी चीजें एक एक करके। सो आगे चलिए मैं आपको एक एक करके सब बताऊं। उससे पहले बता दूं गाइस आज के इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है। आज आप बैटिंग और बॉलिंग वाले सेक्शन से सीवीसी ट्राई करके चलिएगा, यही वो दो सेक्शन है जहां से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनते दिख सकते हैं। और आज का जो स्ट्रक्चर लेकर के चलना है वो लेकर के चलना है, एक तो आपको ये बैलेंस स्ट्रक्चर लेकर के चलिए जहां दो विकेट कीपर और तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर, तीन बॉलर के साथ जाना है। दूसरा स्ट्रक्चर जहां पांच बॉलर को रखना है, आपको तीन बैट्समैन के साथ जाना है और एक ही विकेट कीपर के साथ जाना है। हालांकि विकेट कीपर का ऑप्शन आज के इस मैच में बढ़ के चार हो गए हैं, लेकिन फिर भी किसको लेना है किसको नहीं लेना है कब लेना है मैं आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो डायरेक्टली चलिए मैं आपको आप लेके चलता हूं प्लेइंग इलेवन के अंदर, जहां बताऊंगा एक एक करके सारे प्लेयर्स के बारे में। दोस्तों चलिए मैं सबसे पहले आपको लखनऊ के प्लेइंग इलेवन से शुरुआत करता हूं और बताता चलता हूं कौन-कौन से वो प्लेयर हैं जिनको आज प्लेइंग इलेवन में देखने के मिलने वाले हैं, जो प्लेयर और किस-किस प्लेयर को आज ओपन में भे-, ओपनिंग बॉलिंग दिया जाएगा, कौन-कौन से डेथ में करने वाले हैं, कौन-कौन से बैटिंग ऑर्डर में किस तरीके से रहने वाले हैं, ये सब आपको बताता हुआ चलता हूँ। दोस्तों सबसे पहले जो सबसे बड़ा सवाल था ना वो था क्विंटन डी कॉक को लेकर के, क्योंकि क्विंटन डी कॉक जब खेलेंगे आज के इस मैच में तो आप ये मान करके चलिए, चूंकि चार ओवरसीज प्लेयर के साथ तो टीम को जाना नहीं है, ध्यान से समझना मैं जो समझा रहा हूं, इससे नॉलेज भी आपका बढ़ेगा और आप बहुत अच्छी टीम भी क्रिएट कर पाओगे। क्विंटन डी कॉक को खिलाने का मतलब था यहाँ पर एक प्लेयर थे और वो है गाइस, यहाँ पर पांच प्लेयर हो रहे थे। सबसे पहले तो थे क्यू डी कॉक, उसके बाद थे गाइस यहाँ पर काइली मेयर्स, उसके बाद गाइस यहाँ पर अगले प्लेयर निकोलस पूरन और मार्क वुड, और एक प्लेयर थे मार्कस स्टोइनिस। तो यहाँ पर क्या था ना, चूंकि काइली मेयर्स को देखे तो लगातार बैक टू बैक इन्फॉर्म चल रहे हैं, दो बार फिफ्टी लगा चुके हैं। अब काइली मेयर्स पिछले सीजन को अगर आपको याद होगा क्विंटन डी कॉक अवेलेबल थे तो काइली मेयर्स को मौका ही नहीं मिला था खेलने को, काइली मेयर्स नहीं खेल रहे थे, पिछले मैच में थे, पिछले साल स्क्वाड के अंदर थे, लेकिन नहीं खेला एक भी मैच।
इस बार भी क्विंटन डिकॉक अगर पहले मैच से होते तो शायद ही काइली मेयर्स खेलते, लेकिन चूंकि अब ये खेलने लग गए और परफॉर्म कर रहे हैं बहुत ही कमाल का, दो दो अर्धशतक दे चुके हैं, तो इनको तो बाहर किया नहीं जाएगा, तो ये तो प्लेइंग इलेवन में रहने वाले हैं, मेरा ये अनुमान है। और मान और, और अनुमान क्या मतलब ये खेलने वाले हैं। दूसरी बात यहां पर आप देखें तो निकोलस पूरन विकेट कीपर से खेल रहे हैं, बत्तीस रन एक मैच में बनाए, एक में छत्तीस रन लगभग बनाए, थर्टी प्लस स्कोर कर रहे हैं विकेट कीपर में आकर, और कंप्लीट विकेट कीपिंग भी करते हैं, तो ये भी लगभग रहने वाले हैं। तीसरा जो ऑप्शन था मार्क वुड का, मार्क वुड आपने देखा ही दोनों टीम के अंदर, एक में कैप्टेंसी की पारी खेल गया, एक में वॉइस कैप्टेंसी की पारी खेल गया, गुच्छों में विकेट निकाल रहे हैं, तो मार्क वुड तो बॉलिंग सेक्शन में ये फिक्स रहने वाले। तो ये काइली मेयर्स और मार्क वुड तो फॉर श्योर खेलने वाले थे। अब सवा, सवाल ये था निकोलस पूरन को हटाया जाए प्लेइंग इलेवन से या फिर मार्कस स्टोइनिस को। तो मार्कस स्टोइनिस को गाइज यहां पर आज के इस मैच में इंपैक्ट प्लेयर के रूप में यूज करेगी टीम, ये मान करके चलिए, चूंकि ये एक एक्स्ट्रा बॉलर थी, बॉलर था, थी नहीं, एक्स्ट्रा बॉलर के रूप में इसको यूज कर रही थी टीम, तो मार्कस स्टोइनिस आज के इस मैच में इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। फिलहाल का जो फाइनल प्लेइंग इलेवन है अभी के लिए ये है, ओपन करते दिखेंगे। हाँ, एक और बड़ा सवाल था यार कि डीकॉक ओपन करेगा या काइली मेयर्स ओपन करेगा, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत ही मतलब अमेजिंग सी चीज हो रही थी ना, क्योंकि डीकॉक अवेलेबल है, राहुल तो ओपन करेंगे फॉर श्योर यार, तो काइली मेयर्स को हमने तीन नंबर पे डाला है, ये मान करके चलिए तीन नंबर पे ही मेंशन होंगे प्लेइंग इलेवन के अंदर, मुझे ऐसा लग रहा है फॉर श्योर यही होने वाला है। तो केएल राहुल और डीकॉक ओपन करेंगे। और डेथ बॉलर की बात करें आज के इस मैच, चूंकि ऑप्शन हमारे पास काफी सारे हैं, देखिए रवि बिश्नोई है, आवेश खान है, यश ठाकुर है, उसके बाद मार्क वुड है, तो ओपन में कौन करेंगे लखनऊ की टीम से? यश ठाकुर, मार्क वुड, ये आपको ओपनिंग करेंगे, पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करेंगे। डेथ की बॉलर बात करें यार तो मार्क वुड डेथ में बॉलिंग करेंगे और आवेश खान करेंगे। अब आवेश खान जिनका रिकॉर्ड हेड टू हेड में भी काफी कमाल का है, मैं आपको बताऊंगा जब प्लेयर्स वाले सेक्शन में लेकर आऊंगा, तो ऑलमोस्ट आप प्लेइंग इलेवन समझ चुके हैं। गाइस अब बात करते हैं हैदराबाद की टीम के बारे में। तो हैदराबाद की टीम में आप देखें गाइस तो ओपन करते हैं आपको अभिषेक शर्मा, मयंक अग्रवाल ही दिखने वाले, लेफ्ट राइट का बेस्ट कॉम्बिनेशन बनने वाला है यहाँ पे। उसके बाद आज के इस मैच में जो हैदराबाद की टीम में प्लेयर्स एड ऑन हुए वो है एडन मार्करम, टीम के कैप्टन इटसेल्फ, और वो चार नंबर पे हमने मेंशन किया है, चार नंबर पे आपको लगभग लगभग खेलते दिखेंगे। राहुल त्रिपाठी यहाँ पे तीन नंबर पे है। उसके बाद आप ऑप्शन की बात करें यार तो आपको जो यहाँ पर जो प्लेयर दिखेंगे हेनरिच क्लासेन को हमने यहाँ पर ग्लेन फिलिप की जगह पे डाला है, हेनरिच क्लासेन भी अवेलेबल है, तो यहाँ पर ये विकेट कीपर में अवेलेबल नजर आने वाले हैं। किसको इसको लेना है नहीं लेना है मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। उसके बाद गाइस जो अगले प्लेयर है यहाँ पर बॉलिंग वाले सेक्शन में सारे देखने को मिलेंगे। ओपनिंग कॉल करेंगे आज के इस मैच में तो आपको भुवनेश्वर कुमार, फजल फारूकी पावर प्ले में बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ में बॉलिंग कर, कौन करेंगे तो टी नटराजन डेथ में बॉलिंग करेंगे और फजल फारूकी डेथ में बॉलिंग करते दिखेंगे। फजल फारूकी के भी रिकॉर्ड बहुत उम्दा है हेड टू हेड के मामले में, तो ये चीजें भी हम आगे देखने वाले हैं। तो ऑलमोस्ट आप लगभग हैदराबाद का भी प्लेइंग इलेवन लगभग समझ चुके हैं। इंपैक्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं, हैदराबाद की टीम में किसको यूज किया जाएगा। दोस्तों आज ना आपको अब्दुल समद और कार्तिक त्यागी, ये दो प्लेयर है जिनको इंपैक्ट प्लेयर के रूप में यूज किया जाना चाहिए हैदराबाद की तरफ से। और आदिल रशीद को हमने तो बाहर रखा है बॉलिंग वाले ऑप्शन में, तो हो सकता है कि आदिल रशीद को शायद अगर पीछे स्पिनर को सपोर्ट मिलता है तो इनको भी इंपैक्ट के रूप में यूज किया जा सके।
अब मैं एक एक करके चलिए प्लेयर्स के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले सबसे पहले अगर मैं बात करूं केएल राहुल की, तो एक ऐसा खिलाड़ी है जिनके स्टैट्स इनके फेवर में ऑलवेज रहेंगे। अगर आईपीएल की ही बात कर ले, हेड टू हेड में देखें तो अड़सठ रन की पारी इन्होंने खेल रखी है। कमाल के प्लेयर है ये, और बात है कि दो मैच से अच्छा नहीं कर रहा है। आज की इस मैच के लिए बहुत ही अच्छी चॉइस होंगे ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ओपन करने आते हैं, विकेट कीपर से भी, विकेट कीपिंग से भी आपको बैकअप देते हैं, तो जीएल में मस्ट हैव पिक रहने वाले, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टन के भी काफी बढ़िया चॉइस रहेंगे, तो आराम से लेकर जाइएगा, जब भी खेल कर देंगे आपको बहुत बड़ी पारी खेल करके देने वाले हैं केएल राहुल। तो यहाँ से अपनी टीम में जरूर फिक्स लेके जाइएगा। डीकॉक की जो कि अगले प्लेयर होने वाला है आज की इस मैच के लिए। अब दोस्तों इस प्लेयर को देखेंगे ना, ओवरऑल करियर के अंदर अगर इन पे नजर डालेंगे, बत्तीस का एवरेज, एक बार शतक, बत्तीस बार इन्होंने फिफ्टी लगाया हुआ, ये फिफ्टी होगा। उसके बाद आईपीएल के मैच को देखेंगे तो लगभग बानवे मैच के अंदर बत्तीस का एवरेज यहाँ भी है, उन्नीस बार फिफ्टी है, दो बार शतक है। अब हेड टू हेड देखें तो एक रन ही इन्होंने बना रखा है, ये और बात है। लेकिन वेन्यू के ऊपर भी कोई परफॉर्मेंस नहीं है, बट प्लेयर इतने इंपैक्ट वाले हैं कि रिसेंट फॉर्म को अगर देखें टी ट्वेंटी मैच में वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट एक बार शतक भी लगा लगा रखा है इन्होंने, बयालीस बॉल के अंदर ही लगभग बयालीस या चौवालीस बॉल इन्होंने खेला था। आज के इस मैच के लिए ये प्लेयर फर्स्ट इनिंग की बैटिंग में काफी अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके दे सकते हैं। वैसे भी मैं ये चीज इसलिए कह रहा हूं, एक जहां पे दो लॉजिक वर्क करता दिख सकता है, मान करके चलिए, क्योंकि जो अब टॉप ऑर्डर है ना लखनऊ का, वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता हुआ दिखाई दे रहा है आपको। तो दो लॉजिक क्या वर्क करता है, देखो कोई ना कोई प्लेयर तो फ्लॉप होने वाले, तो दो लॉजिक क्या है, एक तो क्विंटन डिकॉक अपने लास्ट मैच में आप देखें तीन मैच से तीन मैच से उस तरीके से इन्फॉर्म नहीं है, तो ये अपने एवरेज को जरूर टच करेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट के एवरेज की बात करें तो ये ऑलरेडी टच्ड है। ओडीआई में ये तीन मैच से उतना अच्छा नहीं कर रहे थे, यहाँ पर आप देख सकते हो ओडीआई में नौ रन बनाए, आठ रन बनाकर के आउट है। तो इस मैच में इनके बैक करने के चांसेस रहेंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, इस आईपीएल आप देख रहे हो जो भी प्लेयर नए ऑर्डर एड ऑन हो रहा है, जिस तरीके से आपने देखा डेविड विले की बात कर लो, उससे पहले हुए जितने मैचेस है उन सब की बात कर लो, जो प्लेयर आकर के अपना पहला मैच खेल रहे हैं इंपैक्ट क्रिएट कर रहे हैं, काफी इंपैक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो मैं मान के चल रहा हूँ क्विंटन डिकॉक से भी एक अच्छी इनिंग्स की आ, मतलब आ, मैं एक्सपेक्टेशन लेके चल रहा हूँ। तो पहले बैटिंग में ये भी काफी बढ़िया चॉइस रहने वाले हैं। इवन ये आ, आ, आज के इस मैच में अगर आप मान के ये चलो कि टॉप ऑर्डर बहुत अच्छा करने वाला है तो वाइस कैप्टन के भी काफी बढ़िया चॉइस रहने वाले। आगे बात करें यार अगले प्लेयर, क्योंकि ये प्लेयर इस टाइप के है ना, सेफ चॉइस ये रहने वाले, इतना मानकर चलिए, क्योंकि भरोसा आप कर सकते हो यार, ये वैसे प्लेयर नहीं है कि आपने भरोसा किया और परफॉर्म नहीं किया। काइली मेयर्स की बात करें, दो मैच में बैक टू बैक फिफ्टी देने वाला प्लेयर, काफी कमाल के प्लेयर है यार। अगर इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करेंगे ना तो काइली मेयर्स को देखेंगे आप तो देखने को मिलेगा लगभग इक्कीस का आई एवरेज आईपीएल के अंदर तिहत्तर रन इन्होंने बना रखा है। तीन मैच जो लास्ट वाला खेला, अभी तो पहला ही मैच मतलब दो मैच इन्होंने खेला है जिसमें एक में तिहत्तर रन और एक में फिफ्टी रन बना रखा है। हेड टू हेड की बात करें तो उस तरीके का निकल के नहीं आएगा, लेकिन वेन्यू के ऊपर आपने देखा पहला वाला मैच तिहत्तर रन इन्होंने बनाया। आज इस मैच के अंदर काइली मेयर्स के फ्लॉप होने के चांसेस मैं प्रिडिक्ट करके चल रहा हूं। प्लेयर के स्टैट्स को देखेंगे तो आप मान करके चलिए कि ये आपको काफी बढ़िया करेंगे, लेकिन आप इनको आज ड्रॉप करके चलिएगा।
आज काइली मेयर्स को ड्रॉप करके चले क्योंकि ये अपने एवरेज से काफी ज्यादा ऊपर चल रहा है। आईपीएल इनका भले इनका सीजन शुरुआत हुआ है, लेकिन ये अपने टी ट्वेंटी फॉर्मेट के एवरेज से काफी ऊपर चल रहा है, तो इनको आप ड्रॉप करने का रिस्क लेकर के चलिए। बाकी अगर आप सेफ जाना चाहें तो it's your choice. हमारे एंड से आप जीएल के अंदर खैर खैर इनको ड्रॉप करके चलिए। दीपक हुड्डा की बात करें यार, तो यही वो खिलाड़ी है जो हेड टू हेड के अंदर इक्यावन रन की पारी खेली थी। दीपक हुड्डा जिसका नाम है, बहुत कमाल के प्लेयर है, क्या शैली है, क्या अंदाज है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट की बात करें तीस के एवरेज से परफॉर्म करते हैं, आईपीएल के अंदर बीस का एवरेज है। अगर वेन्यू की बात करें तो सत्रह रन बनाया लास्ट वाले मैच के अंदर, दो मैच से ये काफी अच्छा करते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। आईपीएल में जो इनका एवरेज है ना बीस का, वो भी ये टच नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हो किस तरीके से ये कम आ, मतलब कि दो पे ही लास्ट वाले मैच में आउट हो गए, दो रन बना करके। अब चूंकि हेड टू हेड बहुत अच्छा है, वेन्यू पर इन्होंने लगभग सत्रह रन की पारी खेली है, तो वेन्यू का आइडिया इनको है, इन्होंने लगभग पंद्रह बीस बॉल खेल रखा है। तो आज के इस मैच में इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हो, उसका रीजन है ये अपने एवरेज को टच करने के लिए इनको चालीस रन बनाना होगा, और जैसे ये चालीस रन बनाएंगे फिर टिक जाएंगे और काफी अच्छी खेल कर, अच्छा इनिंग खेल करके देंगे। तो एक चीज मान करके चलिए, टॉप ऑर्डर में केएल राहुल पहली चीज, दूसरी चीज क्विंटन डीकॉक और तीसरी चीज गाइस काइली मेयर्स। इन तीनों में से कोई एक प्लेयर बुरी तरीके से फ्लॉप होने वाला है, ये आप मान करके चलिए। उस सिनेरियो में आपको दीपक हुड्डा पे ट्रस्ट दिखा करके इनको सेकंड बैटिंग में अपनी टीम में जरूर ट्राई करके चलना है, ये आपको जरूर लेके चलना है इस तरीके से। करुणाल पांड्या की बात करें यार, तो जब हेड टू हेड हुआ था ना, वहां ये दो विकेट भी निकालते हुए दिखाई दिए थे। अभी अब इनके आईपीएल परफॉर्मेंस की बात करें, बाईस का एवरेज है, इकसठ इकसठ विकेट भी ले रखा है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। आज के इस मैच में मैं आपको बताऊं ना, सेकंड इनिंग की बॉलिंग में आप इनको जरूर ट्राई करके चलेगा, क्योंकि टीम इनसे बॉलिंग भी कराना बहुत ही पर्याप्त मात्रा में उचित समझेगी। रन से बहुत ज्यादा करते नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन आप बॉलिंग की एक्सपेक्टेशन मान करके चलिए। तो ये चूंकि हेड टू हेड इनका बॉलिंग का काफी ज्यादा रिकॉर्ड रहा है, तो स्ट्रगल करती है टीम इनके सामने, सामने वाली टीम के प्लेयर्स, तो यहाँ पे ये बॉलिंग के भी चांसेस रहेंगे, तो बॉलिंग के बैकअप से चॉइस चूज कर सकते हो आप। वहीं पर बात करें यार निकोलस पूरन की, तो एक ऐसे खिलाड़ी जो अभी हाल ही में देखे देखो तो आप छत्तीस रन बत्तीस रन की पारी खेल करके आ रहे हैं। ओवरऑल छब्बीस का एवरेज है इनके आईपीएल करियर की, और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करें ट्वेंटी फोर का एवरेज है। एक ऐसे प्लेयर है जो कि मिडिल ऑर्डर में खेलने आते हैं। अगर आप टॉप ऑर्डर में से कोलैप्स कर रहे हो मैक्सिमम प्लेयर्स को, तो फिर इस प्लेयर को अपनी टीम में जरूर लेकर के जाना, आराम से लेके जाइए। नहीं तो अगर आप ये मान के चल रहे हो कि सेकंड बैटिंग करने आएगी जब लखनऊ की टीम, तो टॉप ऑर्डर ही अच्छा करता हुआ दिखाई देगा, तो आप यहां से छोड़ के चल सकते हो। फिलहाल के लिए आप इनको ना फर्स्ट इनिंग की बैटिंग में अपनी टीम में जरूर ट्राई करके चलना, सेकंड बैटिंग में आप छोड़ के भी चल सकते हो। वही हम बात कर ले गाइस यहाँ पर आयुष बदोनी की, तो आयुष बदोनी ये, जो, जो प्लेयर है ना, इनकी अगर बात करें तो ये जब हेड टू हेड हुआ था उन्नीस रन की पारी इन्होंने खेली थी। ओवरऑल देखे तो बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस के साथ आते नहीं है, और इनके परफॉर्मेंस की बात करें तो अट्ठारह रन और तेईस रन दोनों मैच के अंदर इन्होंने बना रखा है। तो जब मतलब कि टीम टीम को जब है ना बहुत ज्यादा टॉप ऑर्डर अच्छा नहीं करेगा, मिडिल ऑर्डर अच्छा नहीं करेगा, तब ये ठीक ठाक करते आपको दिखाई दे सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए मैं मान के चल रहा हूं आज ना लखनऊ का टॉप ऑर्डर बहुत अच्छा करेगा, तो मैं इनको छोड़ के चलूंगा। ठीक है, प्लेयर युवा है और युवा प्लेयर इस आईपीएल के अंदर आप देखें तो मतलब जब ऐसा टीम आप बनाए, जब ना जब आप टॉप ऑर्डर को कोलैप्स करो तब इनको जीएल में जरूर लेके जाना, क्योंकि आईपीएल का ये ट्रेंड रहा है कि युवा खिलाड़ी काफी बढ़िया करते दिखाई दे रहा है, आपको पता है। मतलब ये अपनी इनको खोने का कोई डर ही नहीं होता यार, ये खोने के लिए इनके पास है ही नहीं, इनके लिए बनाने के लिए सब कुछ है। तो ये बेखौफ खेलते हैं युवा खिलाड़ी के लिए, इसीलिए जीएल में मैं कहता हूँ आप खेल लेकर के जाइए। बड़े प्लेयर्स को डर होता है, मैं नहीं चलूंगा तो क्या होगा, मैं तो विराट कोहली हूँ, मैं तो रोहित शर्मा हूँ, मैं तो केएल राहुल हूँ, लेकिन छोटे प्लेयर के पास कुछ नहीं होता, उसको तो रिकॉर्ड बनाने होते, तो वो बेखौफ खेलते हैं और बेखौफ खेलने वाला खिलाड़ी आपको जीएल जितवा के देगा। तो जब आप टॉप ऑर्डर कोलैप्स करें तो इसको लेके जाए, अदरवाइज फिलहाल के लिए छोड़ के चल रहा हूँ, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ टॉप ऑर्डर अच्छा करेगा। Mark Wood, what a player man, मतलब क्या बताऊं, गुच्छों में विकेट निकाला इन्होंने, पांच विकेट, तीन विकेट, एक में कैप्टन ड्रीम टीम का और एक में वाइस कैप्टन ड्रीम टीम का। आज क्या होने वाला है, ये प्लेयर ऐसे है ना जिसपे आप रिस्क नहीं ले सकते यार छोड़ने का, क्योंकि ये प्लेयर एक इस शैली में बॉलिंग करते हैं जिसका मैं क्या ही बताऊं। आईपीएल का मात्र दो ही मैच खेल रखा है जिसमें आप देखें तो आठ विकेट निकाल रखा है, यानी कमाल के प्लेयर है यार। ओवरऑल पैंसठ विकेट उनचास मैच के अंदर ले रखा है। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे आज की इस मैच में भी। देखना ये रहेगा कि क्या नए बॉल से पिच से पेसर्स को एडवांटेज है या नहीं, मूवमेंट होता है या नहीं। अगर उस सिनेरियो में ऐसा होता है तो फिर तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे और इनको अपनी टीम में तो फिक्स ही लेकर के जाना बनता है। तो ये फाइनल pitch report पे भी बहुत हद तक डिपेंड करेगा कि क्या ये इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं रहेंगे, क्योंकि वैसे भी बॉलिंग पिच होने वाला है ये मैंने आपको बताया है। तो इस सिनेरियो में ये, ये आज के इस मैच के लिए भी सीवीसी के एक बेहतरीन चॉइस होने वाले हैं, ठीक है। तो आप इनको जरूर अपनी टीम में पिक करेगा। इवन सीवीसी के भी का, काफी अच्छे चॉइस रहने वाले हैं। यहाँ पर यश ठाकुर की तो एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिनकी अगर मैं बात करूं तो अगर ये आज की इस मैच में खेलेंगे और टीम इनको अपॉर्चुनिटी देती है फिर तो ग्रैंड लीग के अंदर आप इनको जरूर लेकर जाना, इवन कैप, वाइस कैप्टन भी बना देना जीएल के अंदर किसी एक टीम के अंदर। और अगर ये खेलते हैं और इनके ओवर कटने के चांसेस रहेंगे, जो कि लाइनअप के बाद मैं आपको बता दूंगा किस, किस तरीके का बॉलर कौन से मेंशन होने वाले हैं वहां पे, तो फिर जाकर के ये उतने चॉइस अच्छे चॉइस नहीं रहेंगे, इनको छोड़ करके चलना। क्योंकि आप देख रहे हो किस तरीके से हमें ध्यान क्या देना, हमें ध्यान ये भी देना है कौन से वो युवा खिलाड़ी हैं जो इंपैक्ट क्रिएट कर पा रहे हैं। हर मैच के अंदर वो प्लेयर जो अननोन होते हैं, जिनके बारे में आप नहीं जान रहे होते, वो प्लेयर अच्छा कर जाता है। फिर हमें वैसे प्लेयर पे ध्यान देकर के चलना है, ऑब्जर्व करना है कि क्या हो रहा है एक्चुअली। मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो की भी प्लानिंग कर रहा हूं, तो कमेंट करके हमें जरूर बता देना। तो ये सब चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करता हूं। वही गाइस अगले प्लेयर की बात करें तो रवि बिश्नोई आपको देखने को मिलेंगे। रवि बिश्नोई की अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो रवि बिश्नोई ने अगर आ, पूरे ओवरऑल करियर की बात करें बहत्तर मैच में 85 विकेट इन्होंने जरूर निकाल रखा है। और उसके बाद आप देखेंगे वेन्यू के ऊपर एक मैच खेलकर दो विकेट निकाल रखा है। क्योंकि ये एक लेग ब्रेक गुगली बॉलर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो आज के इस मैच के अंदर पिच से जो है, चूंकि आप देखेंगे रेशियो ना तो लगभग फोर्टी सिक्सटी सिक्सटी का रेशियो देखने को मिलेगा, sixty percent pacer forty percent spinner. तो ये एक उसी काइंड ऑफ स्पिनर है जो क्वालिटी वाले स्पिनर में आते हैं। सेकेंड बॉलिंग के अंदर ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके दे सकते हैं आज के इस मैच में, तो इनको सेकेंड बॉलिंग में आप पिक करके चल सकते हो।
अगले प्लेयर की बात करें तो आवेश खान नजर आते हैं। आवेश खान ने चार विकेट निकाले थे हेड टू हेड खेल करके, इनके खेलने के चांसेस फॉर श्योर रहेंगे आज के इस मैच में आवेश खान के, और पूरे ओवर की बॉलिंग भी करने वाले। रिसेंट फॉर्म की बात करें यार तो दो विकेट और एक विकेट निकाल रखा है। चूंकि हेड टू हेड काफी बढ़िया है इनका, तो आराम से आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं, खास करके फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में ये आपके लिए काफी अच्छा चॉइस रहने वाले। इंटेंट वाले प्लेयर आप देख सकते हैं, थर्टी नाइन में फोर्टी नाइन विकेट आईपीएल के अंदर भी ले रखा है। अब मैं आपको चलिए हैदराबाद की टीम से कौन से प्लेयर को लेना है ये मैं बताने की कोशिश करता हूं। वहीं पर गाइस बात कर लेते हैं हैदराबाद के प्लेइंग इलेवन को, मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। ये आपके स्क्रीन के सामने सबसे पहले जो प्लेयर है वो है अभिषेक शर्मा की बात करेंगे। अभिषेक शर्मा एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके परफॉर्मेंस की बात करें तेईस का एवरेज है आईपीएल के अंदर। अगर हेड टू हेड की बात करें तो हेड टू हेड निकल करके आपको नहीं आएगा उस तरीके से इंपैक्ट वाली इनिंग। वहीं पर एक ही मैच हो रखा है, उस तरीके से कुछ नहीं है आईपीएल के अंदर। दो मैच इस वेन्यू पर खेल रखा है जहां पर परफॉर्मेंस उतना अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। वहीं पर दोस्तों मैं बात करूं इनके रिसेंट फॉर्म की तो टेस्ट मैच ये खेल करके आ रहे हैं। लास्ट वाला मैच अगर आपने देखा होगा एक भी रन नहीं बनाया बंदे ने, चूंकि ये ओपन करने आते हैं। तो आज के इस मैच में मैं आपको सजेस्ट करूंगा जीएल के अंदर इसको आप अपनी टीम में जरूर लेकर के जाना। ग्रैंड लीग में आप लेकर के जाइए, ओपनिंग करते हैं, युवा खिलाड़ी है, आराम से आपको लंबी पारी खेल करके देंगे। एटलीस्ट अगर ये बीस से पच्चीस रन भी बना लेते हैं फिर उसके बाद इनका फिफ्टी मारना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं रहेगा। और आप देख रहे हो किस तरीके से इंटेंट के साथ नए खिलाड़ी उभरते हुए आ रहे हैं। तो आज इस मैच में अपनी टीम में जीएल में जरूर ट्राई करके चलिएगा। भाई हम मयंक अग्रवाल की बात करें यार, लास्ट वाले मैच में आपने देखा होगा किस तरीके से टच में दिखाई दे रहे थे। सत्ताईस रन की इन्होंने पारी खेली, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इवन कहेंगे तो आप मतलब रिसेंट फॉर्म को देखेंगे जहां इन्होंने काफी अच्छी अच्छी पारियां खेली है। दो सौ का स्कोर किया, टेस्ट मैच था हालांकि, लेकिन इंटेंट के साथ खेलना पसंद करते हैं। एक बार शतक, बारह बार फिफ्टी भी लगा रखा है। तो मयंक अग्रवाल की बात अगर मैं करूँ तो आज के इस मैच में अगर आप अभिषेक शर्मा पे ट्रस्ट करके चल रहे हैं तो मयंक मयंक अग्रवाल को जो है अपनी टीम से छोड़ करके ही चलना है, क्योंकि इतना मान करके चलिए जो बॉलर्स आपको खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं ना रा-, आ, मतलब लखनऊ की टीम के अंदर, उनका रिकॉर्ड जो है हैदराबाद के बैट्समैन के अगेंस्ट काफी बढ़िया है। तो इसीलिए एक ही बैट्समैन के साथ जाना पावर प्ले के आ, मतलब दोनों हैदराबाद के दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर के साथ ही आप जाने की कोशिश करना, या तो मयंक अग्रवाल को लेके जाना ज्यादा ट्रस्ट करके, या फिर आप अभिषेक शर्मा को पावर प्ले में बॉल विकेट गिरने वाले हैं ये मान करके चलना। राहुल त्रिपाठी की बात करें यार तो राहुल त्रिपाठी एक ऐसे खिलाड़ी है आज के इस मैच के लिए, चूंकि इन्होंने लास्ट वाला हेड टू हेड जब मैच था चौवालीस का स्कोर किया था, भले लास्ट मैच में जीरो रन बनाए थे, इस मैच में बहुत अच्छी इनिंग खेल करके दे सकते हैं। इवन सीवीसी के भी काफी बढ़िया चॉइस रहने वाले हैं हैदराबाद की टीम की तरफ से। इंपॉर्टेंट प्लेयर अट्ठाईस के ओवर से, के एवरेज से परफॉर्म करते हैं आईपीएल के अंदर, तो अपनी टीम में इवन जरूर ट्राई करके चलना, फिक्स लेकर के जाना। वही हम बात करें अगले प्लेयर की गाइस, एडन मार्करम आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। एडन मार्करम के रिसेंट फॉर्म को अगर आप देखें, टी ट्वेंटी फॉर्मेट का ये मैच खेल करके आ रहे हैं, जहां ये नवाज कुछ अच्छी अच्छी पारियां खेल रखी है, अड़तीस रन है, पैंतीस रन है। विकेट फॉल्स की बात करें यार तो इन्होंने एक विकेट वहां भी निकाल रखा है, चूंकि ये एक ऑफ ब्रेक बॉलर है। सामने वाली टीम में आप देखें दो दो लेफ्ट हैंडर सामने आपको दिखाई देंगे और चूंकि ये बॉलिंग भी कराते हुए आ रहे हैं तो आज भी ये बॉलिंग करते दिख सकते हैं, ऐसा अनुमान है मेरा। और अगर ये बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे ये तो मैं फाइनल pitch report के बाद बताऊंगा ही कि किस तरीके से इनका रहने वाला, किस तरीके से ये उतरने वाले पिच पे। तो अगर बॉलिंग करेंगे तो प्लस पॉइंट रहेगा यहाँ से, लेकिन ये प्लेयर इस तरीके के इंटेंट वाले हैं जो आपको कभी भी कभी भी अच्छी खासी इनिंग खेल करके देंगे। 40 का एवरेज आईपीएल के अंदर, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। इवन अपनी टीम के अंदर लेकर के जाइए, सीवीसी के भी काफी बढ़िया चॉइस रहने वाले हैं। वही हम बात करें गाइस आगे जो प्लेयर है वो है हैरी ब्रुक। हैरी ब्रुक की बात करें 26 के एवरेज से परफॉर्म करते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें ओडीआई के मैचेस, टेस्ट के मैचेस ये खेल करके आ रहे हैं। पहले वाले मैच में 13 रन बना करके आउट हो गए। आज के इस मैच के लिए हैरी ब्रुक को आप चाहे तो अपनी टीम से छोड़ के भी चल सकते हैं, क्योंकि उतने इंपॉर्टेंट हमें नहीं दिखाई दे रहे। जो मैचेस ये खेल करके भी आ रहे हैं ना वहां, या अगर आप देखें तो ओडीआई के अंदर जो इनिंग्स इन्होंने खेली है वो वाकई कमाल है, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो उस तरीके से इंपैक्ट क्रिएट करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। जिस टीम में आप मान करके चले कि हैदराबाद का टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो रहा है, उस टीम में आप इनको एक दो टीम में ट्राई करके आप चल सकते हो। वही हम बात करें गाइस यहाँ पर हेनरिच क्लासेन की, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के इस मैच में। इवन अपनी टीम में जरूर लेकर जाइएगा, क्योंकि विकेट कीपर में, आ, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको ये नजर आने वाले हैं। सेकंड बैटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के इस मैच में। इनके परफॉर्मेंस को देखेंगे आईपीएल के अंदर बहुत अच्छा नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन 23 के एवरेज से इन्होंने परफॉर्म कर रखा है। अगर आपको याद होगा वो मैच जिस मैच में हमने बताया था आपको कि जो विकेट कीपर केवल और केवल उनका 12 का एवरेज था 7 मैच के अंदर ही, लेकिन वो player I am sorry guys, वो प्लेयर आपको किस तरीके से क्या इंटेंट वाली पारी खेल कर दे सकती है, वही विश्वास हमारा हेनरिक क्लासेन के साथ दिख रहा है, क्योंकि ये काफी इनफॉर्म दिख रहे हैं यार। रिसेंटली आप देखें ना तो मतलब 28 रन की पारी भी खेल करके आ रही है। विकेट कीपिंग का बैकअप भी हो सकता है देंगे। देखना ये रहेगा कि, अ, हैदराबाद की टीम में किनको विकेट कीपर में मेंशन किया जाता है। बताया कि सेकंड बैटिंग में आप यहां से प्रेफर करके चल सकते हो। वहीं अगले प्लेयर की बात करें गाइस, वो है हमारे पास वॉशिंगटन सुंदर। वॉशिंगटन सुंदर के परफॉर्मेंस की बात करें यार तो उन्होंने 2 विकेट निकाले थे पिछली बार जब हेड टू हेड इन्होंने आपस में खेल रखा था। आईपीएल के परफॉर्मेंस की बात करें यार तो इन्होंने विकेट से बहुत ज्यादा अच्छा नहीं कर पाया, ना ही रन से बहुत ज्यादा अच्छा कर पाया। एक ऐसे प्लेयर है जिनके बारे में मैं आ-, आपको बताते रहता हूँ कि वो प्लेयर जो, वो ऑलराउंडर खास करके जो 20 रन बना दे प्लस एक विकेट ले ले, वो आपको ड्रीम टीम के अंदर आराम से आते दिखाई देंगे। लेकिन वो परफॉर्मेंस इनका निकल करके नहीं आ रहा है। ये ओडीआई के काफी कमाल के प्लेयर है। अभी यहाँ पे टी ट्वेंटी फॉर्मेट है चूंकि, तो उस तरीके से नहीं इंपैक्ट क्रिएट कर पा रहे, लेकिन देखने वाली बात है ये एक ऑफ ब्रेक बॉलर है, तो हो सकता है कि आज की इस मैच में टीम इनसे बॉलिंग करवाए। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स नहीं करता है तो इनको बॉलिंग दी जाएगी, तब इनके विकेट लेने के चांसेस रहेंगे। तो अपनी टीम में इनको सेकेंड इनिंग की बॉलिंग में ट्राई करने की कोशिश जरूर करना। वही हम बात करें गाइस अगले प्लेयर की, वो है उमरान मलिक। प्लेयर के वो है टी नटराजन। अब टी नटराजन की बात करें यार तो ये उमरान मलिक के, की तस्वीर देखकर कंफ्यूज नहीं होना। उमरान मलिक का प्रोफाइल आगे है, मैं अभी आपको बताऊंगा, इसको जरा भूल जाइए 2 मिनट के लिए। उमरान मलिक का प्रोफाइल आगे है, एक मिनट मैं ये दिखाऊं आपको। ये रहे उमरान मलिक। फिलहाल ये टी नटराजन है। टी नटराजन की अगर मैं बात करूं यार तो एक ऐसे खिलाड़ी है जिन्होंने लास्ट टाइम जब मैच हुआ था ना, 2 विकेट ये भी बंदा निकाला था।
अब इनके आईपीएल परफॉर्मेंस की देखे बात ना करें तो ये इंटेंट वाले खिलाड़ी नजर आ रहे हैं, अड़तीस विकेट ले रखा है। हालांकि इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें यहाँ भी ये काफी विकेट टेकिंग नजर आ रहे हैं। इस मैच के अंदर अगर मैं आपको बताऊं ना, चूंकि लास्ट वाले मैच में आपने देखा दो विकेट निकाले इस प्लेयर ने, डेविड विले टाइप आप प्लेयर मान करके चल सकते हैं। ये प्लेयर आज आपको काफी अच्छा करते दिख सकते हैं। फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में अपनी टीम में जरूर लेकर के जाएगा, इवन जीएल के अंदर वीसी भी बना करके चलना। वही हम बात करें अगले प्लेयर की, वो है Bhuvneshwar Kumar. Bhuvneshwar Kumar world class bowler है, वर्ल्ड क्लास बॉलर में से एक बॉलर है। अ, अगर इसके इस प्लेयर की बात करें तो आईपीएल के अंदर केवल 140 मैच, 146 मैच के अंदर 150 प्लस विकेट ले रखा है। हो ओवरऑल करियर में देखें तो 90 विकेट निकाल रखा है। आज के इस मैच में मैं इस प्लेयर पे उतना ज्यादा भरोसा फिर से करके नहीं चल रहा हूं, लेकिन प्लेयर इतने अमेजिंग है कि ये आपको कभी भी विकेट निकाल कर दे सकते हैं। तो अपनी टीम में आप इनको जरूर लेकर के जाना। इवन फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में ये आपको काफी बढ़िया विकेट निकालते दिखाई दे सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार जैसा कि मैंने आपको बताया, यह आपको आराम से पावर प्ले में भी बॉलिंग करते दिख सकते हैं, तो आप अपनी टीम में जरूर पिक करिएगा। वही मान के चलते हैं उमरान मलिक के बारे में यार, तो वेन्यू से बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलने वाला है इस प्लेयर को, क्योंकि वेन्यू की अगर मैं बात करूँ ना तो पेस को ज्यादा सपोर्ट कर रहा है। तो उस सिनेरियो में उमरान मलिक आज सीवीसी के काफी बढ़िया चॉइस रहने वाले हैं, या आपको गुच्छों में विकेट निकालते दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि इनके स्टैट्स की बात करें ये भी आपको काफी फेवर करता दिखेगा और प्लेयर बहुत इंटेंट वाले हैं, नो डाउट बहुत अमेजिंग प्लेयर है, कभी भी आपको बहुत अच्छा करते दिखाई दे सकते हैं। वही हम बात करें गाइस यहाँ पर फजल फारूकी की, फजल फारूकी और, अ, यहाँ मैंने आपको बताया, अ, टी नटराजन, इन दोनों में से किसी एक के साथ ही आप जाना, क्योंकि दोनों सेम स्टाइल ऑफ प्लेयर है। और मैं मान के चल रहा हूं कि टी नटराजन को जिस तरीके से विकेट मिलने के चांसेस रहेंगे, फजल फारूकी को भी उस तरीके से ही रहने वाला है। लेकिन आप टी नटराजन पे ज्यादा भरोसा करके चलिए, क्योंकि उनके हेड टू हेड भी काफी ज्यादा फेवर करते दिखाई दे रहे हैं। तो ये आपको ध्यान देना है किसके साथ जा रहा है। फिलहाल के लिए मैं I am sorry, जो टी नटराजन के साथ जा रहा हूँ, टी नटराजन को आप अपनी टीम में प्रेफर करके चल सकते हो, अपनी टीम से काफी इंपॉर्टेंट प्ले कर, रोल प्ले करके दे सकते हो। उम्मीद करता हूं आपको यहां तक काफी अच्छे से समझ में आया होगा। इसके अलावा जो चीजें आपको करनी है, कॉन्टेस्ट कहाँ ज्वाइन करना है आप सबको पता है, बहुत लेट हो जाता है तो पहले ही ज्वाइन कर लेना। विजन पे जाके 49 वाला जो कॉन्टेस्ट है ना, जहां पे आपको 50 लाख का, अ, वो कॉन्टेस्ट मेगा लीग देखने को मिलता है, उसको ज्वाइन करिए। फ्री गिव अवे जरूर, जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई डाउट और कमेंट, अ, सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में लिख जाइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छी नहीं लगी हो डिसलाइक करके कमेंट में अपनी शिकायत दर्ज करा लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए मिलूंगा ऐसी किसी लॉजिकल वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and bye bye.